नमस्कार, मैं हूँ राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news. स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में जो सियासी स्थिति बनी हुई है, महाराष्ट्र में जो सियासी माहौल बना हुआ है, वो सीधे तौर पर यह बता रहा है कि अभी विपक्ष ने पूरी तरह से हार नहीं मानी है। विपक्ष लगातार ये कह रहा है कि उनकी जीत जरूर होगी और संजय राउत तो यहाँ तक कह रहे हैं कि उनके विधायक जरूर वापस लौट कर आएंगे। संजय राउत जो भविष्यवाणी कर रहे हैं, क्या ये सही है? शरद पवार, एनसीपी चीफ शरद पवार ने भी इसी तरह की भविष्यवाणी की है। एनसीपी चीफ शरद पवार सीधे तौर पर उन्होंने कहा है कि महाराष्ट्र की जो सरकार है वो ढाई महीने या छह महीने के बाद गिर जाएगी। क्यों इस तरह की बातें कही जा रही है? और समझिएगा खेल महाराष्ट्र का, क्या दोबारा uddhav thackeray मुख्यमंत्री पद संभालेंगे? बहुत बड़ी बात है ये, कैसे संभालेंगे और क्या चल रहा है महाराष्ट्र में अंदर खाने? दरअसल ये देखा जा रहा है कि संजय राउत लगातार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि महाराष्ट्र में मध्यावधि चुनाव होने चाहिए। uddhav thackeray ने भी लगातार यही बात कही है। दरअसल मध्यावधि चुनाव करवाने को लेकर विपक्ष अपनी एक अलग रणनीति बना रहा है, विपक्ष एक अलग बैठकर प्लान तैयार कर रहा है। विपक्ष सबसे पहले तो ये कोशिश कर रहा है कि अपने विधायकों को कैसे निकाला जाए, अपने विधायकों को कैसे अपनी तरफ लाया जाए। हालांकि डांट डपट का कोई फायदा तो हुआ नहीं, क्योंकि संजय राउत तो खुले तौर पर धमकियां ही धमकियां दे रहे थे। जिस तरह से उन्होंने कहा था कि कब तक रहोगे चौपाटी में, कभी तो आना पड़ेगा गुवाहाटी में, और चालीस विधायकों को लेकर जो आप शब्द कहे वो मैं कहूंगा नहीं। तो ये सारी चीजें दर्शकों को पता है, लोग सब जानते हैं तस्वीर क्या है। लेकिन ऐसे में क्या देखा जा रहा है कि विपक्ष का हार ना मानना, विपक्ष में चल क्या रहा है और कैसे महाराष्ट्र में लगातार एक के बाद एक बयानबाजी का असर देखने को मिला है। हालांकि इन सब के बीच बीजेपी महाराष्ट्र में बहुत सतर्क है। बीजेपी महाराष्ट्र में ये बात देख रही है, वो ये बात समझ रही है कि जिस तरह से एकनाथ शिंदे के साथ जो विधायक आए वो तो आए आए, लेकिन कई और विधायकों को जबरदस्ती बीजेपी ने अपने साथ मिलाया। वो वो जो विधायक हैं बीजेपी में रहकर खुश नहीं है, क्योंकि वो खुद को शिवसैनिक बताते हैं। और जाहिर सी बात है, शिवसैनिक जो हैं, संजय राउत ने कहा कि वो तो शिंदे को शिवसैनिक नहीं मानते, क्योंकि शिवसैनिक होने का काम उन्होंने नहीं किया, उन्होंने पीठ में छुरा घोंपने का काम किया। यही बात uddhav thackeray ने कही। तो ऐसे में ये देखा जा रहा है कि संजय राउत uddhav thackeray के साथ मिलकर अपने विधायकों को निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और देखिए, अगर महाराष्ट्र में विधायकों की कमी पड़ जाती है बीजेपी के अंदर तो दोबारा गड़बड़ माहौल देखने को जरूर नजर आएगा। हालांकि अगर बात करें तो एकनाथ शिंदे को इसीलिए महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनाया गया था, इसीलिए उन्हें सीएम पद की कमान सौंपी गई थी। क्यों? क्योंकि सीधे तौर पर यह देखा जा रहा था कि जिस तरह से महाराष्ट्र की स्थिति पर जो नजर बनाई गई है वो ये थी कि एकनाथ शिंदे को बड़ा पद चाहिए था। बीजेपी ये बात जानती है कि शिंदे को बड़ा पद जब तक नहीं मिलेगा तब तक वो खुश नहीं होंगे। विधायकों का समर्थन जो है वो उनके साथ ही है, थोड़ा इधर उधर हुआ तो महाराष्ट्र में हालात खराब हो जाएंगे। उन्होंने शिंदे को मुख्यमंत्री बना दिया। ऐसे में उनके करीबी भी खुश हो गए, उनके करीबी विधायक और उनके करीबी विधायकों को भी जगह दी। लेकिन ये देखा जा रहा है बहुत सोच समझकर विधायकों को जगह दी है। और ध्यान से ये भी सुनिए कि जो आ, शिंदे के साथ आए थे उन्हें तो जगह दी गई, लेकिन जो वाकई uddhav thackeray के विधायक है, जो शिवसेना के वैसे विधायक हैं जो अभी भी शिवसेना के साथ आते हैं, उनको पार्टी में जगह नहीं दी गई है। लेकिन हाँ, उन्हें जरूर ईडी का खौफ दिखाया गया है, उन्हें जरूर एनसीबी का खौफ दिखाया गया। और सीधे सीधे तौर पर क्या देखा जा रहा है कि एनसीबी और ईडी के खौफ की वजह से ही शरद पवार जैसे नेता पर्दे के पीछे रहकर बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं। दरअसल सबसे बड़ी बात क्या है कि आज बीजेपी का सबसे बड़ा हथियार ईडी और एनसीबी है। आप सरकार के खिलाफ बोलकर तो देखिए, अगर सरकार ने आपकी फाइल ना खोल दी, ईडी और एनसीबी का नोटिस ना चला गया अगले दिन, तो बता दीजिएगा। हम ये देख रहे थे, समझिएगा, ममता बनर्जी को, जो ममता बनर्जी खुलकर ये कह रही थी कि यशवंत सिन्हा को हम सपोर्ट कर रहे हैं, उन्होंने यशवंत सिन्हा को उतारा राष्ट्रपति चुनाव के लिए विपक्ष के तौर पर, लेकिन वही ममता बनर्जी पलटी मार गई। उन्होंने क्या कहा कि वो द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करेंगी। तो यहां पर देखा जा रहा है कि जो बीजेपी के खिलाफ आज बात कर रहा है, या तो एनसीबी या तो ईडी का डर। तो सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि ईडी और एनसीबी का जो डर दिखाया जा रहा है ना, वो कितने बड़े हद तक सही है, और क्या ईडी और एनसीबी के डर से ही आज विपक्ष लगातार कमजोर हो रहा है। हालांकि बात हम यहाँ पर uddhav thackeray की ही कर रहे थे। देखिए, uddhav thackeray ने आखिरी दम तक हार नहीं मानी, जिसे पक्का शिवसैनिक कहीं जरूर कहा जाएगा। देखिए, सीधे तौर पर अगर माना जाए कि uddhav thackeray ने मैदान नहीं छोड़ा, आखिरी समय तक इंतजार करते रहे विधायकों का, आखिरी समय तक प्रयास करते रहे किसी तरह कुर्सी बचाई जाए, लेकिन जब उन्हें पता चल गया कुर्सी नहीं बच पाएगी, विधायक उनके साथ नहीं है, तब जाकर इस्तीफा दिया। ऐसे में सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि uddhav thackeray ने कहा कि बीजेपी जितनी खुशियां मना रही है वो मना ले, लेकिन ढाई महीने, छह महीने के बाद या ढाई साल के बाद जो फेरबदल बीजेपी में होगा उसका सबसे बड़ा नुकसान होगा। क्या होने वाला है ढाई महीने में या छह महीने में या ढाई साल के बाद, जी इसे भी ध्यान से सुनिएगा। दरअसल हम ये देख रहे हैं कि बीजेपी की अगर बात करें, गठजोड़ करके सरकार तो बना ली है, गठजोड़ करके उन्होंने वहां पर अपनी स्थिति तो मजबूत करी है, लेकिन वहां पर देखिए सीएम और डिप्टी सीएम के बीच में भी रस्साकसी चल रही है। देवेंद्र फडणवीस चाहते थे कि उन्हें महाराष्ट्र का सीएम बनाया जाए, बीजेपी पूरी तरह से विरोध कर रही थी। बीजेपी चाहती थी कि एकनाथ शिंदे को सीएम बनाया जाए, जो कि जरूरी भी था। एकनाथ शिंदे को अगर सीएम नहीं बनाया जाता तो मुश्किलें बीजेपी की जरूर बढ़ती, क्योंकि सीधे तौर पर हम क्या देख रहे हैं कि एकनाथ शिंदे के साथ विधायकों का बहुत बड़ा समर्थन था। भाई जाहिर सी बात है, जिसके पास पचास विधायकों का समर्थन हो, क्यों ना पार्टी उसे बड़ी जिम्मेदारी दे। दरअसल एकनाथ शिंदे शुरू से अपनी बड़ी जगह चाहते थे।
धीरे धीरे उन्होंने शिवसेना में बड़ी जगह बनाई, विधायकों को अपने साथ किया और उन्हें लगा जब शिवसेना में काम नहीं बन रहा है तो पार्टी उन्होंने छोड़ दी। हालाँकि देखा जा रहा है कि शिवसेना ने अभी आप वो अभी अपने आप को खुद को शिवसैनिक बताते हैं, पूरी तरह से वो कहते हैं शिवसेना से अलग भी नहीं हुए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं, देखिए ढाई महीने का मतलब या छह महीने का मतलब या ढाई साल का, देखिए ये माना जा रहा है कि विधायक टूटने की बात कही जा रही है। दरअसल ढाई साल जो है वो मेन है। ये कहा जा रहा है कि ढाई साल के बाद क्या नया मुख्यमंत्री महाराष्ट्र को मिलेगा, क्योंकि सीएम और डिप्टी सीएम की जो लड़ाई चल रही है उसको तो अभी बीजेपी ने शांत कर दिया, लेकिन देवेंद्र फडणवीस केवल ढाई साल तक के लिए रुके। दरअसल खेल बीजेपी ने क्या खेला, पहले तो एकनाथ शिंदे को अपने साथ मिला लिया और उन्होंने कहा कि ढाई साल तक शिंदे बने रहेंगे और इसके आगे देवेंद्र फडणवीस। क्या ये बात एकनाथ शिंदे को मंजूर है? क्या ये बात एकनाथ शिंदे को पूरी तरह से स्वीकार है? सीधे तौर पर अगर हम देख रहे हैं तो एकनाथ शिंदे शायद वो बगावत कर सकते हैं। एकनाथ शिंदे चाहते हैं कि लंबे लंबी रेस का घोड़ा जरूर बने, क्योंकि आने वाले समय तक मुख्यमंत्री पद पर बने रहे। तो ऐसे में देखिए जब बात कर रहे थे सीएम डिप्टी सीएम को लेकर, तो उस वक्त ही देवेंद्र फडणवीस बीजेपी से बहुत नाराज हो गए थे। ऐसे में माना जा रहा था कि फडणवीस को नहीं मनाया गया तो बीजेपी के खिलाफ हो सकते हैं, तो सीधे तौर पर फडणवीस को मनाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कॉल जाता है देवेंद्र फडणवीस को और उन्हें समझाते हैं, तो ऐसे में वो तो डिप्टी सीएम बन जाते हैं। अब ऐसे में ये माना जा रहा है कि क्या अगर ढाई साल के बाद की बात करें, शिंदे ही आगे मुख्यमंत्री बना रहना चाहते हैं और अगर फडणवीस उन्हें मुख्यमंत्री नहीं बने देते तो क्या शिंदे वापसी घर घर वापसी कर सकते हैं, शिवसेना के साथ दोबारा हाथ मिला सकते हैं? और तो और ये भी समझिएगा, जिन विधायकों को बीजेपी ने खरीदा, ऐसे में क्या गारंटी है कि वो विधायक दोबारा नहीं बिकेंगे? तो ये ऐसे तमाम सवाल है जो दिखते नजर आ रहे हैं। हालाँकि ये माना जा रहा है कि uddhav thackeray महाराष्ट्र में दोबारा मुख्यमंत्री पद की कमान संभाल सकते हैं, क्योंकि विधायकों का तोड़ने का काम किया जा रहा है विपक्ष के द्वारा और विपक्ष लगातार अंदर खाने काम कर रहा है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।